हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे व्रत और उपवास में खाई जाने वाली साबूदाने की स्वादिष्ट मज़ेदार खीर। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आधा कप साबूदाने लिए हैं, ये छोटे वाले साबूदाने हैं। और सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसे क्या करेंगे, दो से तीन बार अच्छे से पानी में वॉश कर लेंगे, क्योंकि कई बार इसमें पाउडर की मात्रा भी होती है और काफ़ी स्टार्च भी होता है। तो आप अच्छे से लेकिन हल्के हाथों से साबूदानों को मसलते हुए अच्छे से वॉश कर लें। ये देखिए फ्रेंड्स, साबूदाने मैंने वॉश कर लिए हैं। और अभी फ्रेंड्स क्या करना है, इसमें हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। और पानी फ्रेंड्स हमें कितना ऐड करना है कि ये जो साबूदाने हैं वो अच्छी तरह से डूब जाएं पानी में, इससे ज़्यादा हमें पानी ऐड नहीं करना है। ये देखिए अच्छे से साबूदाने हमारे पानी में डूब गए हैं, इतना लेवल तक ही हमें पानी ऐड करना है। ये देखिए बहुत कम ही पानी मैंने इसमें ऐड किया है। और अभी फ्रेंड्स क्या करेंगे, इसे कवर कर लेंगे और कम से कम दो घंटे फ्रेंड्स हम इसे भीगने देंगे। और अभी देखिए फ्रेंड्स दो घंटे के बाद साबूदाने हमारे बहुत अच्छे से भीग गए हैं। आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट हो गए हैं और एक एक दाना इसका अलग हो गया है। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और अभी हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इसमें हाफ टी स्पून जितना प्योर घी ऐड करना है। ये देखिए हाफ टी स्पून मैंने प्योर घी ऐड किया है और अच्छे से इसे एक स्पून की मदद से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इससे क्या होगा फ्रेंड्स, ये जो साबूदाने हैं वो चिपकेंगे भी नहीं और एक एक साबूदाना हमारा अलग दिखेगा। सबसे पहले फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, एक कोई भी मोटे तले का बर्तन ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे तीन कप जितना दूध। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने तीन कप यानी 750 ml जितना दूध लिया है। तो दूध को फ्रेंड्स क्या करेंगे, सबसे पहले गर्म होने देंगे अच्छे से। और जैसे फ्रेंड्स दूध में उबाल आता है, हम पाँच से छः मिनट दूध को पकाएंगे। तो साबूदाने ऐड करने से पहले फ्रेंड्स आप पाँच से छः मिनट ज़रूर दूध को पकाएं, उससे खीर का टेस्ट वो बहुत अच्छा आएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स छः मिनट हो गए हैं दूध को उबलते हुए और अभी हम इसमें ये साबूदाने ऐड कर लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे फ्रेंड्स आप छः मिनट दूध को पका लें पहले और इसके बाद साबूदाने ऐड करें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साबूदाने ऐड करने के बाद फ्रेंड्स हमें 10 से 12 मिनट का समय लगेगा खीर को बनने में। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे हम खीर को पकाएंगे और बीच-बीच में हम चलाते भी रहेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं एक एक साबूदाना अलग लग रहा है और बिल्कुल भी इसमें चिपक नहीं रहा है। अगर आपको लगता है कि खीर आपकी चिपकती है पतीले में तो आप पहले थोड़ा सा घी से बर्तन को ग्रीस कर लें और इसके बाद दूध ऐड करें। और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी 12 मिनट हो गए हैं खीर को पकते हुए और अभी इसमें हम शक्कर ऐड कर लेंगे। तो तीन टेबलस्पून जितनी शक्कर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि हमने तीन कप दूध लिया है इसमें, उस हिसाब से मैंने यहाँ शक्कर ऐड की है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब आप फ्रेंड्स शक्कर ऐड करें तो गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखें या बंद कर लें। और अभी इसमें ऐड कर लेंगे हाफ टी स्पून जितना इलायची पाउडर। हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, खीर हमारी ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गई है, लेकिन अभी हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा ये तड़का पैन लिया है और सबसे पहले इसमें बादाम और चिरौंजी मैंने डाल दी है और एक टीस्पून जितना हम इसमें प्योर घी ऐड करेंगे। और इसके बाद हम गैस ऑन कर लेंगे और चिरौंजी और बादाम को फ्रेंड्स हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। और ये ड्राई फ्रूट्स डालना फ्रेंड्स ऑप्शनल है, बिना ड्राई फ्रूट्स के भी खीर हमारी बहुत अच्छी लगेगी। तो इसको बिल्कुल धीमी आंच पे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चिरौंजी और ये जो बादाम है वो रोस्ट हो गई और इसको हम खीर में ऐड कर लेंगे। अभी कुछ नहीं करना है, हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और एक सर्विंग बाउल में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, साबूदाने की मज़ेदार खीर हमारे बन के तैयार है। आप देख सकते हैं एक एक दाना इसका अलग है और कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी है दूध की। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मुझे शेयर करें। धन्यवाद।